नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, आपका एग्जाम है बिहार सिपाही का 14 और 21 मार्च को। मैं उन सिर्फ अभ्यर्थियों से यहाँ पे बात करना चाहता हूँ जो कि इसकी परीक्षा दे रहे हैं। अगर आप वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। उस बिहार के छात्र के लिए शेयर कीजिएगा जो कि गरीबी स्थिति में रहकर भी अपनी पढ़ाई कर रहा है, क्योंकि ये वीडियो मैं सिर्फ उनके लिए, और ये कोई जॉब नोटिफिकेशन नहीं है। ये 8415 पदों की निकली हुई वैकेंसी है जिसके लिए आप 14 और 21 मार्च को एग्जाम देने वाले हैं। मेरा मोटिव सिर्फ इतना है उन छात्रों को यहाँ पे बताना, क्योंकि देखिए आपके पास समय अब बहुत कम है और अगर आप भरोसे में बैठे हैं कि कोई आपको पेपर लीक आउट करके दे देगा, कोई आपके लिए एग्जाम सेंटर में बैठ के एग्जाम दे देगा, कोई आपका परीक्षा रद्द करवा देगा और कुछ समय और मिल जाएगा, तो बिल्कुल ही गलत जगह पर बैठे हैं आप। इन सभी चीजों को भूलना पड़ेगा आपको। मेरा कहना है यहाँ पर कि अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं और जो छात्र तैयारी कर रहा है, एग्जाम शुरू होने से पहले, अभी देखिए बहुत समय है, 10 दिन बहुत समय होता है। आज हमारे जो डेट है दोस्तों 7 मार्च हो चुका है और 7 मार्च के बाद दोस्तों ये वीडियो मैं बना रहा हूं, यानी कि लगभग 7 दिन इधर और 3 दिन उधर, यानी कि 10 दिन अगर मान के चले 21 तारीख वालों को और 7 दिन मिल जाएगा, यानी कि 10 से 14 दिन आप लोगों के पास समय है। तो अगर आपने ये 10 दिन नहीं पढ़ा तो आप किसको धोखा दे रहे हैं? आप धोखा दे रहे हैं अपने आप को, आप धोखा दे रहे हैं अपने माँ बाप को। जी हाँ, उस माँ बाप को जो कि हर रोज आपकी कमा कर आपको खिलाने के लिए पैसे जुगाड़ करता है। आप उस माँ बाप को धोखा दे रहे हैं जो कि हर दिन मजदूरी करता है। आप उस माँ बाप को धोखा दे रहे हैं जो कि एक किसान है। और आप तो देख ही रहे हैं पूरे देश भर में किसानों पे क्या अत्याचार हो रहा है। तो क्या आप भी चाहते हैं कि उसी किसान की तरह यहाँ पर किसान बनकर खेती करना? मैं ये नहीं कह रहा हूं कि किसानी करना बहुत ही बुरी बात है, लेकिन उस गरीबी से उठकर बाहर उठना ये आपकी जिम्मेवारी है। क्योंकि देखिए, लोग अगर गरीब पैदा होते हैं उसमें उनकी कोई गलती नहीं होती है, लेकिन जब लोग गरीब मर जाते हैं ना तो उसमें 100% उसकी गलती होती है। क्योंकि जीवन मिला है आपको अपने सुधार करने के लिए। आप अगर उस गरीबी से उठकर उस अ, अमीरी की स्थिति में चले जाते हैं, जैसे कि बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, धीरू भाई अंबानी से लेकर बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल देने बैठूंगा तो शायद लाखों करोड़ों ऐसे एग्जाम्पल निकल कर आ जाएंगे हमारे देश में ही, जो कि जिनके पास कुछ भी नहीं था, एक टाइम का खाने का यहाँ पर रुपया नहीं था, वो आज पूरे देश के अमीर व्यक्तियों में उनके नाम है। तो मैं तो सिर्फ यहाँ पे बात कर रहा हूं इस एक परीक्षा देने की।
बहुत सारे छात्र फोन कर रहे थे आज दिन भर, आज संडे था, बहुत सारे छात्रों ने फोन किया। उन फोन करने के ऊपर उनके एक ही बात मुझे कॉमन लगी उन सभी के ऊपर, क्या कि सर फ्रस्ट्रेशन हो रहा है, एग्जाम नजदीक है, कैसे तैयारी करें, लग नहीं रहा है। तो मैं उन सबको कहना चाहूंगा कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। जब आपको अंदर से डर लग रहा है ना तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, क्योंकि डर के आगे तो जीत होता है और ये जीत मिलेगी आपको। लेकिन बहुत सारे ऐसे छात्र भी मिले, बहुत सारे ऐसे छात्रों ने फोन भी किया, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहूंगा यहाँ पर। उन्होंने पूछा मुझसे कि सर कोई जुगाड़ है क्या? तो मुझे बहुत अंदर से मतलब गुस्सा आया, और अंदर से सच पूछिए तो गुस्सा आया, आपको भी आ, आ रहा होगा इस बात को सुनकर। वो जुगाड़ के बारे में पूछ रहे हैं, वो अपनी व्यवस्थाएं देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके माँ बाप उनको 15 लाख 20 लाख रुपए दे देंगे, जाकर बेटा Setting कर लो। पर ये नहीं वो छात्र सोच रहा है कि वो पैसा आ कहां से रहा उनके पास। वो अपने जीवन भर की कमाई आपकी एक नौकरी को देने के लिए कर दे रहे हैं। वो अपने बाप दादाओं की जो पुस्तक की जो जमीन जायदाद रखी हुई है उसको बेच के आपको 10 लाख 12 लाख 15 लाख रुपए दे रहे हैं। लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि उसमें से मात्र 10% ऐसे लोग होते हैं जो कि Setting से चले भी जाते होंगे। हो सकता है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि यहाँ पे Setting होती है, पर ऐसा हो सकता है कि ऐसे 10% लोग हैं कि चले जाते हैं, लेकिन 90% सीट आपके पास है यार। आप अगर एक सीट का सोच लेते हैं ना तो आप अपनी सफलताओं को पालेंगे बिल्कुल। और मैं कहता हूं कि आपको अपने ऊपर विश्वास नहीं है, आपने इतनी मतलब उम्र निकाल दी, 20 22 साल 23 साल के हो गए आप, आपके ऊपर खुद को अपने ऊपर विश्वास नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं। अगर नहीं है तो छोड़ दीजिए और माँ बाप के साथ किसी काम में लग जाइए, उनके सपोर्ट कीजिए, क्योंकि ये आपसे अगर नहीं हो पा रहा है, बहुत ही आसान तरीका है इसको पास करने का। अगर आप लोगों ने लगातार 6 महीने पढ़े हमारा हम लोगों के साथ तो आप बिल्कुल पास कर जाएंगे, ये मेरा वादा है आप लोगों से। इनफैक्ट बहुत सारे छात्र रिजल्ट दे रहे हैं, और मैं ऐसा नहीं कि मैं अपनी बड़ाई कर रहा हूं, जितने भी यूट्यूब पे आप लोगों को जितने भी टीचर एजुकेट कर रहे हैं वो बहुत मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए। आप लोगों को फील नहीं होगा कि वो कितनी मेहनत आप लोगों के प्रति कर रहे हैं, फील ही नहीं होगा आप लोगों को। लेकिन आप लोग को क्या है यहाँ पर कि Setting करना है, जुगाड़ से जाना है, वो पैसे कहीं से भी आए आपको कोई मतलब नहीं। आप भी जाएंगे उस क्षेत्र में, हो सकता है कि आपकी नौकरी लग जाए जुगाड़ पर भी, लेकिन आप जब जाएंगे वहां पर तो आप कॉन्फिडेंस में नहीं आएंगे, अंदर से आपको कॉन्फिडेंस ही नहीं होगा कि हम नौकरी कर रहे हैं। आप भी घूस खाना शुरू कर देंगे। आप जब घूस खाना शुरू करेंगे तो किसी को प्रताड़ित करेंगे, वैसे लोगों को प्रताड़ित करेंगे जो कि गरीब है, मजदूरी कर रहा है, या तो किसान का बेटा है, या तो किसान ही है। यानी कि इनडायरेक्टली अगर देखा जाए तो अपने आप बाप को ही, जी हाँ, क्या कर रहे हैं तो प्रताड़ित कर रहे हैं, उसी के पैसे से उसी को प्रताड़ित कर रहे हैं। क्योंकि वैसे ही लोगों को ना आप वहां पे घूस खाएंगे, वैसे ही लोगों से ना, क्योंकि बड़े लोग तो घूस देते नहीं, बड़े लोग तो अपना बड़ा पैरवी लगाकर यहाँ पे Setting कर लेते हैं।
हम्म तो आप लोगों से मेरा इतना ही अनुरोध है कि भाई मेरे, जितने भी मेरे छोटे भाई बहन देखिए आप लोग सभी छोटे ही हमसे, ठीक है, और इस उम्र के पड़ाव पे हम आपको एक ही शिक्षा देना चाहेंगे कि अगर आप अपने ऊपर विश्वास रखते हैं, अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखते हैं, तो इस एग्जाम को क्रैक कीजिए। इस एग्जाम को बिल्कुल आपसे निकलेगा, कोई इसमें सेकंड या थर्ड पर्सन की बात ही नहीं है, वो आपसे ही निकलेगा और कोई नहीं आएगा निकालने आपका एग्जाम। जिनके भरोसे वो लोग बैठ रहे हैं ना एग्जाम देने के लिए, वो हो सकता है कि फिजिकल के समय वहाँ पे इंप्रेशन चेक होगा, थंब इंप्रेशन चेक होगा और चोरी में पकड़े जाएँगे, वो भी सकता है यहाँ पर, और उनके लिए हमेशा के लिए हमेशा के लिए रास्ता बंद हो जाएगा सरकारी नौकरी का। एक तो सरकार ऐसी नौकरी नहीं दे रही है, सरकारी को प्राइवेट करते जा रही है, और ऊपर से आप, आप ये गलती कर रहे हैं। ये गलती मत कीजिए। मैं इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि आप अन-, अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए ना, खुद को फील कीजिए, फील कीजिए कि आप हैं कौन, आपसे होगा कि नहीं होगा। आप 12 घंटे पढ़ते हैं ना तो आप बीपीएससी का एग्जाम निकाल लेते हैं, आप 8 घंटे पढ़ते हैं तो बिहार दरोगा के लेवल के एग्जाम निकाल लेते हैं, आप अगर 6 घंटे पढ़ते हैं तो रेलवे, एनटीपीसी, एसएससी सब एग्जाम निकाल सकते हैं, मात्र 6 घंटे समय देकर। सोचिए क्या आपके हाथ में सरकारी नौकरी नहीं आ पाएगी? बिल्कुल, अगर आपको हमारी बातों पे भरोसा है, विश्वास है, तो एक बार खुद को समय देकर देखिए। अभी भी आपके पास 10 से 15 दिन बचा हुआ है। बाकी कैसे पढ़ना है आप लोग हमारे साथ जुड़िए YT Education पे, वो मैं आपको हर वीडियो में गाइड करता रहता हूँ। ऐसा कुछ नहीं कि अलग से मोटिवेशन वीडियो बना के आपको अलग से टाइम आपका खाऊँगा, नहीं। हर वीडियो अगर आप लोग क्यूज अटेंड करेंगे तो उस क्यूज में हर वीडियो में आपको मोटिवेशन, मोटिवेट करता रहता हूँ। कौन कौन से बुक पढ़ने हैं वो बताता रहता हूँ, पीडीएफ आप लोग को फ्री में देता हूँ यार। अब क्या करूँ मैं, यहाँ से अपने आप में खुद मेहनत करके आप लोगों तक सब कुछ फ्री में पहुंचा रहा हूँ, वीडियो भी और पीडीएफ भी। तो अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज पढ़िए, अपने माँ बाप का चेहरा देखिए, उनके लिए पढ़िए। यहाँ मेरे कहने पर अपनी जिम्मेवारी मत समझिएगा, सिर्फ अपने माँ बाप का एक चेहरा देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा कि वो किस परिस्थिति में आपको पैसे भेज रहे हैं या किस परिस्थिति में है वो। और हाँ, डीमोटिवेट होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर एग्जाम नहीं निकलता है आपका, आप 1-2% से फेल हो जाते हैं, तो भाई ये तो और अच्छी बात है, क्योंकि आपको तो और ज्ञान हो रहा है और एक्सपीरियंस हो रहा है। गरीब हैं लेकिन गरीब मरना नहीं है हमें, ये ध्यान रखिएगा। प्रयास करते रहिए, निरंतर अभ्यास करते रहिए, हमारे साथ जुड़िए, हम आपको आगे लेकर चलेंगे। कहीं कोई दिक्कत हो, हमने अपना नंबर दे रखा है यार आप लोगों के लिए, आप लोग फोन कीजिए। कोई दिक्कत होता है आप लोग फोन करते हैं ना, हमें खुशी होती है। लेकिन जब कोई ऐसा छात्र फोन करता है कि भैया मेरी Setting करा दीजिए, कितने पैसे लग रहे हैं, तो अंदर से खून खौल उठता है। कि मुझे नहीं लगता है कि मैं भी बिहार से हूँ और मैं उसको जाके तमाचे मारा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसको खा जाऊँ। जी हाँ, क्योंकि वो ऐसा छात्र है जो कि अपना तो करियर चौपट कर ही रहा है, अपने माँ बाप का भी नाम बहुत ही डुबा रहा है वो।
तो खैर, इस वीडियो के माध्यम से इतना ही कहना था, और अगर वीडियो में कुछ बातें अगर आपकी बुरी लगी हो तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं, लेकिन आप मेहनत कीजिए, खुद पे विश्वास रखिए, आपसे होगा, ये मेरा विश्वास है आपके ऊपर, तो आप भी अपने ऊपर विश्वास करके देखिए एक बार। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार। धन्यवाद।